भारत ने रंगीन टीवी का विरोध किया है। जब रंगीन टीवी अपने देश में आया था तो अपने लोगों ने रैलियां निकाली थी उनके खिलाफ। तो मुझे लगता है यार हमारे में स्टेटस को इतना है कि हमारी जगह भी चेंज कर दी जाए तो भी हमें दिक्कत हो जाती है। पीछे बैठते हैं उनको कभी आगे आना ही नहीं होता है। जो पीछे बैठते हैं उनको अपने पीछे वाली सीटों से इतना प्यार होता है कि उनको लगता है कि सिलेक्शन हो नहीं हो, सीट यही रहनी चाहिए अपनी। आगे वाली सारी सीटें खाली पड़ी, इतना पूरा खाली पड़ा। तो मैंने कहा अरे कहाँ गए लोग? उन्होंने कहा सर हम पीछे वाले हैं ना। अरे तो आज तो आगे बैठ जाते। कि नहीं नहीं सर बैठेंगे तो यहीं पे। मैं कहता हूं मैं ये कभी सोच लेता हूं ना कि भारत पीओके पे वापस कब्जा कर लेगा, अपना है पीओके अपना है, उस पे वापस कब्जा कर लेगा, सोचता हूं ना तो गूजबम्स होते हैं। तो मुझे लगता है कब्जा कर लिया उस दिन तो नागे होके नाचेंगे। कि अंग्रेज जब अपने देश में आए थे तो अपने देश में कई सामाजिक कुरीतियां थी, कई बैड कस्टम हुआ करती, जैसे सती प्रथा थी, चाइल्ड मैरिज करते थे, कन्यावध लड़कियों को होते ही मार दिया जाता था, लड़कियों को पढ़ाते नहीं थे। अंग्रेजों ने इन सब कुरीतियों पर रोक लगाई, सती प्रथा को बैन कर दिया, कन्यावध को बैन कर दिया, चाइल्ड मैरिज को बैन कर दिया, लड़कियों को पढ़ाओ तुम, विडो रीमैरिज करनी पड़ेगी। ये सब चीजें भी भारतीयों को पसंद नहीं आई। एक्चुअली भारतीय समाज के साथ एक दिक्कत है, भारतीय समाज यथास्थितिवादी है। कैसा है? स्टेटस को जैसा चल रहा है वैसा ठीक है, उसमें किसी प्रकार का चेंज आना। तो अंग्रेजों ने भले भले के लिए चीजें की होगी कि उन्होंने कोई डाकन प्रथा बंद कर दी। अपने इधर आदिवासी क्षेत्रों में डाकन प्रथा हुआ करती कि किसी भी महिला को डाकन घोषित करके और गांव से बाहर निकाल दिया जाता। पर अपने लोग नाराज थे, अपने लोगों ने कहा तुम कौन होते हो बताने वाले, कौन डाकन और कौन नहीं, हमारी लुगाई हम जानते हैं ना, है कि नहीं है। तो हमारे सामाजिक रीति रिवाजों में जब अंग्रेजों ने इंटरफेयर किया तो उससे भारतीय राजी नहीं। और एक भारत में है जी, कोई भी नई चीज होती है जब पहली बार होती है तो हम विरोध कर ही देते हैं, बाद में भले उसी चीज को एडप्ट कर लेते हैं, बाद में उसी चीज के सहारे हम जीते हैं, लेकिन जब वो नई नहीं आती है तब अपने लगता कि नहीं एक बार तो इसका विरोध करना। भारत ने रंगीन टीवी का विरोध किया है। जब रंगीन टीवी अपने देश में आया था तो अपने लोगों ने रैलियां निकाली थी उनके खिलाफ, रंगीन टीवी नहीं आने देंगे। अपने सारे नेता इकट्ठे हो गए कि भारत में रंगीन टीवी नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए? इससे हमारी संस्कृति खराब हो जाएगी, हमारे टाबर सारे रंगीन हो जाएंगे। लोगों ने समझाया कि साहब वैसे तुम रंगीन ही हो, जैसे तुम्हारी जनसंख्या बढ़ती जा रही है तुम्हारी रंगीनियत में कोई कमी तो उल्टा रंगीन टीवी आएगा, मनोरंजन के साधनों का विकास होगा, जनसंख्या पे थोड़ी रोक ही लगेगी, भाई साहब लाओ तुम। तो कंप्यूटर आया था तो हमने उसके खिलाफ रैलियां निकाली थी कि भारत में कंप्यूटर नहीं आने देंगे। क्यों नहीं आने दोगे? कि आप लोग ही तो कहते हो एक कंप्यूटर दस आदमी के बराबर दिमाग रखता है कि हाँ, फिर एक कंप्यूटर दस लोगों के बराबर काम करेगा कि हाँ, फिर नौ तो बेरोजगार हो जाएंगे, नौ क्या करेंगे बाद लोगों के तो रोजगार समाप्त हो जाएंगे। तो हमारा कंप्यूटर का विरोध किया हुआ है। और ये चलो अलग बात है, दूसरी बात है, मैं तो सिंपल सा हमेशा उदाहरण देता हूँ। आप अभी इस रूम में बैठे, ठीक लगता है आपको ये रूम? अच्छा है, सही चल रही है पढ़ाई, आवाज आवाज एकदम प्रॉपर आती है। कई बार क्या होता है, मान लो इस रूम में भीड़ ज्यादा हो जाए तो हमें लगता है कि यार बच्चे बैठेंगे कैसे, तो हम कहते हैं भाई रूम चेंज कर दो, या तो इसी बिल्डिंग में नीचे वाले रूम में भेज दो, वो थोड़ा बड़ा रूम है, या रोड के ठीक सामने एक बड़ा रूम है, बड़े जो हॉल है उनके अंदर भेज दिए जाए। तो आप बच्चे विरोध करते हो, आप बोलते ये क्या तरीका है सर, वो वाला रूम वो वाला रूम ही था, मेन बिल्डिंग का रूम होता है, फील आता है कोचिंग आए हैं, और आपने अचानक रोड के साइड में पटक दिया, यहाँ पे तो पता ही नहीं चलता कि कोचिंग है या नहीं, आगे सीधे चले जाओ, फिर क्या मतलब निकला। एक बात, कई बार क्या होता है कोई बड़ा बैच बनता है उसको बनाते वहीं पर है, वो क्लास ही पहली बार वहीं पर लगती है। थोड़े दिन बाद हमें लगता है कि यार इसमें कुछ बच्चे कम हो गए, कि बच्चों के एग्जाम आ गए, आजकल बच्चे नहीं आ रहे हैं, तो इसको यार सामने वाले रूम में शिफ्ट कर देते हैं, वहां पर अपने पास यहाँ बड़ा बैच लेके आ जाए, उस रूम को यहाँ लेके आ जाते हैं उन बच्चों के होते। ये कोई रूम है कैसा, डब्बे जैसा तो रूम है, यहाँ क्यों बिठा दिया सर, वो रूम रूम लगता था, खुला खुला बैठते थे सर।
आगे पढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप में से 95% लोग बिना सब्सक्राइब करे ही चले जाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियोस देखते रहें।
तो मुझे लगता है यार हमारे में स्टेटस को इतना है कि हमारी जगह भी चेंज कर दी जाए तो भी हमें दिक्कत हो जाती है। और इस रूम में आप सारे बैठे हो, आप में से कुछ लोग पीछे बैठते होंगे, कुछ लोग आगे बैठते होंगे, तो कईयों के ये भी रहता है कि हमें तो आगे ही बैठना है और उस सीट पे बैठेंगे तो ही पढ़ाई होगी, वरना हमारे से पढ़ाई नहीं होगी। जबकि मैं बताऊं, जो पीछे बैठते हैं उनको कभी आगे आना ही नहीं होता है। जो पीछे बैठते हैं उनको अपने पीछे वाली सीटों से इतना प्यार होता है कि उनको लगता है कि सिलेक्शन हो नहीं हो, सीट यही रहनी चाहिए अपनी। और ऐसा भी कतई नहीं होता कि पीछे बैठने वालों के नहीं होते। आप जब सिलेक्शन देखेंगे तब आप देखेंगे पूरी क्लास में सबके सिलेक्शन होते हैं, हो सकता है आगे बैठने वालों के ना हो और पीछे बैठने वालों के भी हो जाए। कोरोना जब नया नया आया था, सरकार ने पूरा लॉकडाउन नहीं लगाया था, तो सरकार का यह था कि भाई गैदरिंग वाली जो जगह उनको कम किया जाए। तो सबसे पहले एक ऑर्डर जारी किया कि कोचिंगों में 50% ही भीड़ होनी चाहिए। आप बच्चों को कैसे पढ़ाओगे तुम जानो, तुम्हारा काम जाने, या तो आधों को ऑनलाइन पढ़ाओ, आधों को ऑफलाइन पढ़ाओ, या आधों को एक दिन पढ़ाओ, आधों को अगले दिन पढ़ाओ। अपने पास ऑनलाइन सिस्टम था नहीं, तो अपने तो एक ही बचा, आधों को तो आज पढ़ाओ और आधों को कल पढ़ाओ। तो एक बैच के अंदर सर ने मुझे भेजा कि तू जा, वो थोड़ा अपना बड़ा बैच है, बच्चों को कन्विंस कर कि इस बैच को दो टुकड़ों में तोड़ेंगे, आधे लोग कल आए आधे लोग परसों आए, अपने सेम सेम चीज इनको पढ़ा देंगे जब तक स्थितियां थोड़ी अनुकूल ना हो जाए। अपने को थोड़ी पता था स्थितियां दो साल अनुकूल नहीं होगी, अपने लगता था पांच सात दिन में ठीक हो जाएगा मामला, और क्या है। मैं गया, मैंने बच्चों को जाकर कि देखो तुम्हारा बैच बड़ा है तो तुम्हारे बैच को हम दो भागों में तोड़ेंगे, आधे लोग कल आओ आधे लोग परसों आओ, वरना सारे एक साथ आए तो सरकार रोक लगा देगी, फिर पूरी कोचिंग ही बंद हो जाएगी। इससे अच्छा जितना पढ़ सकते हैं उतना तो पढ़ लें। बच्चों ने कहा सर ठीक है। तो मैं भाई कैसे तोड़ा जाए, दो तरीके हैं। एक तो यह है कि मेरे पास रोल नंबर की लिस्ट है, एक से पाँच सौ तक के मान लो रोल नंबर है, तो मैं कह दूंगा एक से ढाई सौ तक कल आ जाओ और दो सौ इक्यावन से पाँच सौ तक वाले परसों आ जाओ। पर उसमें दिक्कत है कि तुम कई लोग साथ में बैठने लग जाते हो, तुम्हारी जोड़ियां बन जाती है, और मैं ये जोड़ियां अचानक तोड़ दूं तो हाई लगेगी फालतू में।
तो मैं ऐसा नहीं करना चाहता, मैं ये कह दूंगा कि भाई इस रूम में आधा हिस्सा, इस स्क्रीन तक वाले कल आ जाओ और स्क्रीन तक वाले जो है परसों आ जाओ, पीछे वाले परसों आ जाएंगे, आगे बैठे कल आ जाएंगे। तो पीछे वालों ने हल्ला मचाया, सर हम कल आएंगे, इन आगे वालों को परसों बुला लो। तो मैंने आगे वालों को कन्विंस किया कि तुम परसों आ जाना, पीछे वाले जो है वो कल आ जाएंगे। अगले दिन मैं क्लास लेने के लिए गया उसके अंदर, तो पीछे वाले पीछे आके बैठे हुए थे, आगे वाली सारी सीटें खाली पड़ी, इतना पूरा खाली पड़ा। तो मैंने कहा अरे कहाँ गए लोग? उन्होंने कहा सर हम पीछे वाले हैं ना। अरे तो आज तो आगे बैठ जाते। कि नहीं नहीं सर बैठेंगे तो यहीं पे। तो मैं यार पढ़ाऊंगा कैसे, क्या आप पढ़ा दो तो हम यहाँ पे लिखते रहेंगे। मैंने कहा यार दिक्कत दूसरी है, दिक्कत यह है कि जो आगे बच्चे बैठे रहते हैं, पहली दूसरी लाइन के अंदर बैठे रहते हैं, मैं उनकी कॉपियां देखता रहता हूँ कि मैंने जो लाइन बोली है वो लिखी कि नहीं लिखी। मैं देखता हूँ यदि इस बच्चे ने लिख ली इसका मतलब सबने लिख ली। तो हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम के बच्चों की मैं कॉपी देखता रहता हूँ, मुझे लगता है इसने नहीं लिखी तो मैं हिंदी की लाइन दोबारा बोलता हूँ, इसने नहीं लिखी तो इंग्लिश की लाइन दोबारा बोलता हूँ। मेरा यह मानना है कि ये लिख लेगा तो पूरी क्लास लिख लेगी, और फिर भी कोई एक आधा रुक जाएगा तो वो खड़ा होकर पूछ लेगा मेरे से। अब मैं कॉपी कैसे देखूंगा? तो ये काम करो आप वहां लिखवाओ, फिर बीच में आके हमारी कॉपी देख लो, <laughs> बाद में आगे जाके वापस बैठा लो। फाइनली मैंने उनको कन्विंस करके दो बच्चों को, एक हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम को आगे बिठाया, बाकी पूरी क्लास को वैसे पढ़ाया। वो चली तो व्यवस्था पांच छह दिन थी, पर उनमें माई का लाल एक आगे आके नहीं बैठा। उस दिन मुझे समझ में आया कि आगे बैठना पीछे बैठना भी हमारा स्टेटस को है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। हम यथास्थितिवादी हैं, मतलब आप पीजी चेंज कर लोगे ना, और तो भी मैं आपसे पूछ लूं, मान लो आप मुझे मिल जाओ और पढ़ाई कैसे चल रही है, सर दो दिन से थोड़ी डिस्टर्ब है, कैसे? क्यों रूम नया लिया था, तो सर वो माहौल नहीं बन रहा है। <laughs> अपने को माहौल चाहिए भाई साहब, है ना। तो अंग्रेजों ने आके अपना माहौल खराब कर दिया था, भले ही उन्होंने सही किया हो, लेकिन अपने को वो चीजें पसंद ही नहीं है।